मैं तो बहुत सामान्य हूँ, मैं तो बहुत छोटा हूँ, अगर कोई ये सोचता है, तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक को दूर करेगा, हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है, अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना, समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य, भारत का आधार बनेगी, और यही तो देव से देश, और राम से राष्ट का, राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों, लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे, अपार शक्ति के ध्यनी थे, लेकिन जटायू, जटायू जी की मुल्य निष्ठा देखिये, वियम महा बली रावन से भीड़ गए, उन्हें भी पता था, कि वो रावन को परास नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी, कर्तव्य की यही पराकास्ता, समर्त, सक्षम, भव्य दिव्य भारत का अधार है, और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार, आईए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे, राम काज से राष्ट काज, समय का पल-पल, शरीर का कन-कन, राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे, मेरे देश वासियों, प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए, ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए, ये पूजा अहम से उड़कर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विख्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाश्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार्प समर्पन का प्रसाद प्रभु राम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभु राम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वयवशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्यों ये भारत के विकास का अमरत काल है आज भारत युवाश शक्ति की पूजी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्तितियां फिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवावों से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पाँच जाकर मिशन आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है परंप्रा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये बग्यराम मंदिर साच्छी बनेगा बारत के उत्कर्ष का भारत के उदे का ये भव्यराम मंदिर साच्छी बनेगा भव्य भारत के अब्युद्य का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमाणित हो अगर लक्ष सामुहिकता और संगर्दी सक्ती से जन्वा हो तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबह नहीं है ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है सताब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं हम सब ने इस युक का इस कानखन का इत्लिजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं हम विकास के उंचाई पर जाकर ही रहेंगे